शुतुरमुर्ग और zebra अक्सर साथ में रहते हैं और एक दूसरे की सुरक्षा करते हैं। और अगर एक zebra पर किसी का हमला हो जाए तो उसका परिवार उसे बचाने के लिए तुरंत आ जाता है। ऐसे बहुत किस्से हुए हैं जहां एक zebra एक शेर को मार देता है। ये किसी भी परिस्थिति में अपने दुश्मन से बहुत ही बहादुरी से लड़ते हैं। zebra के कान और नजर काफी अच्छे होते हैं। ग्रेवीज zebra का वजन 350 से 450 किलोग्राम के बीच होता है, जबकि इसकी ऊंचाई पांच फुट तक हो सकती है। झुंड में चलते हुए मेल zebra सबसे आगे चलते हैं और उनके पीछे फीमेल zebra चलती हैं। नर zebra झुंड को लीड करता है। zebra पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से लंबे समय तक दौड़ सकते हैं। पूरी दुनिया में लगभग सात लाख पचास हजार zebra हैं। इस जानवर को विलुप्त होने का खतरा है। वैसे तो zebra अफ्रीका के मूल निवासी हैं, लेकिन आज के समय ये दुनिया भर के चिड़ियाघरों में देखने को मिल जाते हैं। आपको ये जानवर कैसा लगता है हमें comment करके जरूर बताएं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि फैक्ट्री में टोमेटो सॉस या पोटैटो चिप्स कैसे बनती है तो आप हमारी लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं।